Hello good morning dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh state Himachal Pradesh state electricity board की तरफ से आया हुआ है जो रिक्रूटमेंट, जो कि ड्राइवर पोस्ट के लिए है। यहाँ पे टोटल 50 पोस्ट आया हुआ है और क्वालिफिकेशन भी कुछ खास नहीं है, टेंथ पास बस मांगा हुआ है। तो हर कोई एलिजिबल है इस पोस्ट को भरने के लिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो कि इसका एडवर्टाइजमेंट निकल कर आ रहा है, जो आपको यहाँ पे शो कर रहा है। देखिए यहाँ पे आया है, click here to apply for the post of driver. Online application are invited from desirous and eligible candidates for recruitment the post of driver in HPSEBL। यानी कि यहाँ से ये जो पोस्ट निकल कर आ रहा है Himachal Pradesh state electricity board limited के तरफ से, जो कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में है। तो इसकी डिटेल Notification आपको बता दे रहा हूँ। तो यहाँ से Notification आप डाउनलोड कर लीजिएगा, जो कि Himachal Pradesh state electricity board limited की तरफ से है। ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी आया हुआ है, आप देख सकते हैं। ऑनलाइन सबमिशन की जो डेट है उन्नीस चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर अठारह पाँच दो हज़ार इक्कीस तक आपको वेबसाइट पे ऑनलाइन माध्यम से आपको फॉर्म को सबमिट करना है। तो इसमें क्या क्या क्वालिफिकेशन होना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, ये मैं सभी डिटेल से बात करूंगा, तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, ठीक है। तो क्वालिफिकेशन सबसे पहले हम बात करें यहाँ पे online application are invited from desirous and eligible candidate for recruitment of post of driver in HPSEBL, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो आया हुआ है पचास पोस्ट है टोटल यहाँ पे। और बात करें पे स्केल की, तो टोटल आपको यहाँ चौंसठ सौ रुपये से लेकर बीस हज़ार दो सौ दो रुपये तक मिलेगा, जो कि प्लस चौंतीस सौ पचास ग्रेड पे रहेगा। ये चीज़ें थी। अब देखिए यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो आया है वैकेंसी ड्राइवर का, ये पचास है, जिसमें जनरल वाले उन्नीस है, जनरल ईएसएम से जो है वो चार है, जनरल स्पोर्ट कोटा से एक है, एससी यूआर कोटा से नौ है, एससी बीपीएल एएनटी से एक से, एससी से ईएसएम से एक पोस्ट है, एसटी से एक पोस्ट है, एसटी ईएसएम से एक पोस्ट, ओबीसी से सात post, OBC BPL ANT से एक पोस्ट है, ओबीसी ईएसएम से एक पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस से चार पोस्ट है। यानी टोटल यहाँ पे सभी मिलाकर पचास पोस्ट आया हुआ है। अब यहाँ पे आप लोगों को दिमाग में ये आएगा कि ईएसएम क्या है या बीपीएल क्या है, तो बी बिलो पावर्टी लाइन ये जो है बीपीएल का फुल फॉर्म, तो यहाँ पे ईएसएम मतलब एक सर्विस में, तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट तो यहाँ पे बात करें इंस्ट्रक्शन का, तो ये आप अठारह पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले ये फॉर्म को सबमिट कर लीजिएगा, जो कि ऑनलाइन माध्यम से होगा। आपको वेबसाइट में बता दूंगा किस वेबसाइट के माध्यम से आपको ये फॉर्म को सबमिट करना है। यदि आप कहेंगे तो मैं फॉर्म को फिल करके भी दिखा दूंगा और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
अब बात करते हैं एजुकेशन और अदर क्वालिफिकेशन क्या क्या मांगा हुआ है। तो इसेंशियल जो है यहाँ पे मांगा हुआ है क्वालिफिकेशन, ये मैट्रिक पास मांगा हुआ है, or its equivalent with valid driving licence for light heavy vehicle, practical experience of two years. यानी कि आपके पास दसवीं पास है या आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस है जो कि लाइट हो या हैवी व्हीकल है, और आपका साथ में प्रैक्टिक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस दो साल का है, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो या तो आप दसवीं पास हो या आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस जो कि दो साल एक्सपीरियंस वाला हो, तो भी आप क्या कर सकते हैं, फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। और आइए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे, जैसे एज लिमिट। तो एज लिमिट की बात करें, यदि आप 18 साल से 45 साल के बीच के हैं एक चार दो हज़ार इक्कीस को, तो ये फॉर्म को आप सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। अब अब बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन का। तो the total selection process shall be notified separately, यानी कि सबके जो क्वालिफिकेशन होंगे उनके सेपरेटली नोटिफाइड किया जाएगा, ठीक है। तो आपको अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई लिंक आपको यहाँ पे W W W dot H P S E B dot in पर मिल जाएगा, जहाँ पे मैं आपको दिखाया था ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है। तो ये था इसेंशियल क्वालिफिकेशन और मोड ऑफ सिलेक्शन। अब देखिए how to apply, apply कैसे करना है, तो आपको अभी जो वेबसाइट बताया है जो कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ पे जाकर आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। अब देखिए फॉर्म को अप्लाई करते समय आपको कुछ फीस भी देनी होगी, जो कि जनरल कैटेगरी से स्टूडेंट होंगे उनको चार सौ रुपये, और जो O B C, S T, S C और इनसे होंगे तो उनको सौ रुपये देना होगा। यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकती हैं, फीमेल कैंडिडेट के लिए एक रुपये भी फीस नहीं देना है, ठीक है। पेमेंट आपका कैश के माध्यम से जमा नहीं होगा, payment through cash will not be acceptable. तो यानी कि आपको जो पेमेंट देना होगा वो ऑनलाइन माध्यम से देना होगा, ठीक है, ऑनलाइन ही पेमेंट करना होगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मोड ऑफ पेमेंट, तो पेमेंट आप ई चालान के माध्यम से भी कर सकते हैं, ई पेमेंट के माध्यम से, यानी कि debit card, credit card, net banking या यूपीआई के माध्यम से भी आप इसके पेमेंट को कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट जानकारियाँ थी जो मैं आप लोगों को बताया। और दूसरी खास बात ये बता दूं, यदि आप ओबीसी से हैं और हिमाचल प्रदेश से नहीं है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश से नहीं है तो आप जनरल कैटेगरी में फाइट करेंगे, इसके लिए आपका ओबीसी या एसटी एससी सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। ओबीसी एसटी एससी सर्टिफिकेट सिर्फ हिमाचल प्रदेश के जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए लगेगा। यदि आप अदर स्टेट से फॉर्म को फिल करेंगे तो आप जनरल कैटेगरी में फाइट करेंगे। तो यही जानकारी थी, मुख्य जानकारी मैंने आपको दे दी। अब यदि आपका डिजायर होगा कि फॉर्म को कैसे फिल करना है, फिल करके दिखा दीजिए, तो मैं फॉर्म को फिल करके भी दिखा दूंगा, ठीक है। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. Video अच्छा लगे तो लाइक करिए और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं लाता रहता हूँ ऐसे ही जॉब इन्फॉर्मेशन आपके लिए। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys.